नमस्ते दोस्तों, कैसे हो आप सभी। जैसा कि अपन वृद्धि और विकास अपने साइकोलॉजी में पढ़ रहे थे, अपन ने वृद्धि और विकास की संकल्पना को देख लिया था कि वृद्धि क्या होती है, विकास क्या होता है, और उसमें अंतर भी देख लिया था। जो भी कोई भी नए देखने वाले हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और उसमें जाके वृद्धि और विकास की जो प्रकृति जो उसके बारे में अंतर बताया था उसको देख सकते हो। तो मित्रों आज हम पढ़ेंगे विकास के मूलभूत सिद्धांत। अपन रिट के लिए साइकोलॉजी पढ़ रहे हैं, स्पेशली रिट के लिए ही है। वैसे होने में इस सभी टेट्स, जितने भी टेट्स होते हैं टेट, उनमें सभी साइकोलॉजी आती हैं, तो कोई भी पढ़ सकता है इसको, ठीक है ना। तो अपन इसमें वृद्धि और विकास के बारे में पढ़ लिया था। आज हम इसके मूलभूत सिद्धांत, विकास के सिद्धांत क्या होते हैं, इसके बारे में पढ़ेंगे। <clears throat> तो देखते हैं पहले सबसे फर्स्ट में है कि विकास, विकास एक सतत प्रक्रिया है, कंटिन्यूअस प्रोसेस। तो एक विकास का सिद्धांत है निरंतरता का सिद्धांत। वो बोलता है कि विकास कैसी प्रक्रिया है, विकास एक सतत प्रक्रिया है जो कि गर्भावस्था से जन्म पर्यंत तक चलती है, मृत्यु तक चलती है, ठीक है ना। तो ये कौन सा सिद्धांत हो गया मित्रों, ये हो गया निरंतरता का सिद्धांत, कंटिन्यूअस प्रोसेस। अगला है अपने पास में विकास व्यक्तिगत प्रक्रियाएं, इसमें व्यक्तिगत भिन्नता दृष्टिगत होती हैं। तो एक दूसरा सिद्धांत आता है हमारे पास में व्यक्तिगत भिन्नता का सिद्धांत। वो सिद्धांत बोलता है मित्रों याद रखना, जो विकास के सिद्धांत हैं इन्हीं में से विकास की विशेषताएं भी निकलती हैं, तो आपको ये विशेषता के रूप में भी याद रखने हैं, ठीक है ना। तो व्यक्तित्व भिन्नता का सिद्धांत आता है एक, तो उसमें देखते हैं अपन कि विकास एक व्यक्तिगत प्रक्रिया है। व्यक्तिगत प्रक्रिया का मतलब होता है मित्रों कि विकास हर कोई भी हो, इस दुनिया में कोई भी आदमी हो, सब हर एक में यूनिक विकास होता है, सब में व्यक्तिगत प्रक्रिया होती है, सब में अलग-अलग विकास होता है। यहाँ तक कि दो व्यक्ति, दो भाई हैं, उनमें भी विकास की प्रक्रिया समान नहीं होती, ठीक है ना। विकास में उनमें भी विकास की जो दर होती है उसमें भिन्नता मिल सकती है अपने को, ठीक है ना। तो इसीलिए बोलते हैं कि विकास एक व्यक्तिगत प्रक्रिया है, ठीक है मित्रों। विकास एक सामूहिक प्रक्रिया नहीं है, कैसी है, व्यक्तिगत प्रक्रियाएं, इसमें व्यक्तिगत भिन्नता दृष्टिगत होती है, हर हर व्यक्ति में अपनी अपनी विशेषता होती है, ठीक है ना। तो विकास की दर हर व्यक्ति में अलग-अलग होती है, यह है व्यक्तिगत भिन्नता का सिद्धांत। नेक्स्ट है अपने पास में विकास एक सुव्यवस्थित क्रम में होता है। तो जैसा कि मित्रों आपको याद है, विकास एक सुव्यवस्थित क्रम में होता है। सबसे पहले गर्भावस्था आती है, फिर शैशवावस्था आती है, फिर बाल्यावस्था आती है, ठीक है ना। एक निश्चित क्रम में होता है, ठीक है ना, इसका क्रम निश्चित होता है। तो एक सुव्यवस्थित क्रम में होता है, अर्थात एक व्यवस्थित श्रृंखला का अनुगामी है, ठीक है ना, प्रोग्रेसिव वे में होता है मित्रों ये, ठीक है ना, व्यवस्थित क्रम में होता है। नेक्स्ट आगे देखते हैं इसमें विकास वातावरण और वंशानुक्रम की अंतःक्रिया का परिणाम है। जैसा कि आपको याद होगा कि वुडवर्थ एक मनोवैज्ञानिक हैं, वुडवर्थ, उसने बोला था कि विकास किसका परिणाम है? वंशानुक्रम और वातावरण का गुणनफल है। ये किसने बोला था मित्रों? वुडवर्थ ने। और यही विशेषता के रूप में हमें याद रखना है कि वुडवर्थ ने कहा था कि विकास वातावरण और वंशानुक्रम की अंतःक्रिया का परिणाम है। ये किसने कहा था? वुडवर्थ ने। एक ये सिद्धांत भी है, ठीक है ना, अंतःक्रिया का सिद्धांत। तो ये विकास की विशेषता होगी, विकास वातावरण और वंशानुक्रम का अंतःक्रिया का परिणाम है। मित्रों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में आ चुका है, ठीक है ना। आगे देखते हैं, विकास के विभिन्न पक्ष या आयाम जो एस्पेक्ट होते हैं, एस्पेक्ट ऑफ डेवलपमेंट, विकास के अंतर संबंधित एवं अंतर्निर्भर होते हैं। कहने का मतलब मित्रों है विकास के आयाम होते हैं, जैसे शारीरिक आयाम, मानसिक, भावात्मक, क्रियात्मक हो गया, सामाजिक, संवेगात्मक हो गया, ये सभी आयाम एक दूसरे से अंतर संबंधित होते हैं, सेपरेट कोई भी नहीं है इनमें से, एक दूसरे से ये सभी जुड़े हुए हैं, ठीक है ना। तो अंतर संबंधित होते हैं ये सभी, इंटीग्रेटेड होते हैं मतलब, ठीक है ना। ये कोई भी स्वतंत्र नहीं होते, एक दूसरे पे निर्भर होते हैं। तो ये विकास की कौन सी विशेषता होगी? विकास के विभिन्न पक्ष एक दूसरे से अंतर संबंधित या आत्मनिर्भर होते हैं, अंतर्निर्भर होते हैं, ठीक है ना। आगे देखते हैं, इसमें विकास एक एकीकृत रूप में होता है। विकास एक एकीकृत रूप में होता है, अर्थात कहने का मतलब क्या है, एकीकृत का मतलब क्या है कि बालक पहले अपने संपूर्ण अंग को फिर अंग के भागों को चलाना सीखता है, उसके बाद वह अपने भागों में एकीकरण करना सीख जाता है। तो कहने का मतलब यह है कि बच्चा पहले जब भी फर्स्ट फर्स्ट में बच्चा क्या करता है, एकीकरण कैसे करता है, सबसे पहले अपने संपूर्ण अंग को चलाता है, जैसे हाथ को हिलाता है, फिर जैसे जैसे उसमें एकीकरण की प्रक्रिया आएगी विकास में तो अपनी अंगुलियों को, हाथ से अंगुलियों को हिलाने लग जाता है। तो इस सिद्धांत को क्या बोलते हैं, विकास का एकीकरण का सिद्धांत। तो विकास कैसी प्रक्रिया है, एक एकीकृत रूप में होता है विकास, ठीक है ना। पहले पूरे हाथ को हिलाएगा, फिर हाथ के भागों को हिलाएगा, जैसे हाथ के विभिन्न अंग हैं उनको हिलाएगा, ठीक है ना। तो इसे बोलते हैं एकीकृत रूप में होता है। आगे देखते हैं, विकास एक संचयी प्रक्रिया है। इस विश-, इसको विशेषता के रूप में याद रखना मित्रों, कई बार ऑप्शन में आपको ये मिलेगी कि विकास कैसी प्रक्रिया है, एक संचयी प्रक्रिया है। इसमें बहुत सारे परिवर्तन होते हैं, सभी व्यक्तित्व में जो भी परिवर्तन होते हैं वो सब विकास के अंदर शामिल होते हैं। तो जो ये विभिन्न विशेषताओं आती हैं इसके अंदर, तो ये व्यक्ति के अंदर जो विशेषताओं का एक संग्रहण होता है, इसके लिए विकास को क्या बोलते हैं अपन, एक संचयी प्रक्रिया है। और इंग्लिश में स्पेशली मित्रों, इंग्लिश में आपको ये वर्ड याद रखनी है। तो विकास कैसी प्रक्रिया है, एक क्यूमुलेटिव प्रोसेस है, ठीक है ना। और जो एट्थ नंबर का पॉइंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है मित्रों, ये आपको बहुत सी बार मिलेगा कि विकास कैसे चलता है। तो याद रखना मित्रों, विकास सामान्य से विशिष्ट की ओर चलता है, इसको याद रखना। जैसे अपने शिक्षण विधियों में पढ़ते हैं एक शिक्षण सूत्र, वो शिक्षण सूत्र होता है विशिष्ट से सामान्य। क्या होता है मित्रों, विशिष्ट से सामान्य होता है, ठीक है ना। तो इस वजह से अपन इसको इसको प्रेफरेंस देते हैं। जब विकास के क्वेश्चन हल करते हैं तब भी अपन को ये लगा देते हैं कंफ्यूज होके। जबकि विशिष्ट से सामान्य का मतलब है कि बच्चों को पहले तो विशेष विशेष चीज़ें सिखाओ, फिर सामान्य चीज़ें सिखाओ, ये तो शिक्षण सूत्र में आता है अपना। लेकिन विकास की प्रक्रिया इसे थोड़ी हट के चलती है, ठीक है ना। पहले इसमें सामान्य क्रिया होती है, फिर विशिष्ट अंगों में फिर आता है इसमें, ठीक है ना। तो याद रखना मित्रों, इनमें कंफ्यूज मत होना। शिक्षण सूत्र में तो ये आएगा विशिष्ट सामान्य की ओर, और अपने विकास में क्या आएगा, विकास हमेशा सामान्य से विशिष्ट की ओर चलता है। और जो स्टूडेंट होते हैं इसमें ही कंफ्यूज होते हैं, इस वजह से ये एग्जामिनर इसको ही डालता है ऑप्शन में, ठीक है ना। तो इसको याद रखना मित्रों। तो विकास सामान्य से विशिष्ट की ओर अग्रसर होता है। शुरू में बालक अविभेदीकृत व्यवहार, वयस्क होने पर अधिक विभेदीकृत, फिर परिष्कृत व्यवहार करता है, फिर लक्ष्य निर्देशित व्यवहार के रूप में विकसित होने लगता है। तो कहने का मतलब यह है कि सामान्य क्रियाएं पहले करता है बालक, फिर विशिष्ट क्रियाएं उसके बाद में करता है। जैसे अविभेदीकृत व्यवहार करता है, फिर उसमें थोड़ा विशिष्टीकरण आता है, वो विभेदीकृत व्यवहार करने लग जाता है, ठीक है ना। फिर परिष्कृत होने लग जाता है उसका व्यवहार, फिर डायरेक्ट जिसको बारे में उसको व्यवहार करना है उसके बारे में डायरेक्ट लक्ष्य निर्देशित व्यवहार करने लग जाता है। तो इस सिद्धांत को क्या कहते हैं मित्रों, सामान्य से विशिष्ट का सिद्धांत कहते हैं। मित्रों इन चीज़ को बहुत ध्यान से पढ़ना। ये नोट्स हैं जो अपनी कलाम कोचिंग है सीकर की, उसके बहुत शानदार नोट्स हैं जो मेरे पास थे, तो उनको समझाने का प्रयास कर रहा हूँ मित्रों मैं आपको। तो ज़्यादा से ज़्यादा इस चैनल को शेयर करो ताकि सभी बच्चों को इसका लाभ लाभ हो मिल सके, ठीक है ना मित्रों। तो आगे देखते हैं, जैसे अगला विशेषता देखते हैं अपन। अगली विशेषता के रूप में याद रखना मित्रों, अगली विशेषता के रूप में है कि विकास पूर्वानुमेय होता है। पूर्वानुमेय का मतलब होता है कि विकास की अपन भविष्यवाणी कर सकते हैं। विकास कहने का मतलब ये है, अर्थात इसकी भविष्यवाणी की जा सकती है, ये प्रिडिक्टेबल होता है, मतलब भविष्यवाणी कर सकते हैं अपन किसी, ठीक है। भविष्यवाणी का मतलब होता है कि विकास आगे क्या होगा, इस बच्चे का विकास आगे कैसे रहे, कैसा रहेगा, इसके बारे में अपन अभी प्रेडिक्ट कर सकते हैं, मतलब भविष्यवाणी कर सकते हैं, फिर पूर्व कथन कर सकते हैं। तो ये विशेषता के रूप में आ जाता है कि विकास पूर्वानुमेय होता है या नहीं होता है, विकास की विकास की भविष्यवाणी की जा सकती है या नहीं की जा सकती, ऐसा आता है मित्रों, ठीक है ना। तो याद रखना यह बात, विकास कैसा होता है, विकास की भविष्यवाणी की जा सकती है, ये पूर्व कथनीय या पूर्वानुमेय होता है, इसकी भविष्यवाणी की जा सकती है। आगे देखते हैं मित्रों, बालक और बालिकाओं में विकास की दर में भिन्नता होती है। तो ये भी क्वेश्चन आता है कि विकास की दर समान होती है या असमान। तो मित्रों याद रखना, विकास सब में अलग अलग होता है, विकास की दर सब में अलग अलग होती है, कोई भी हो किसी भी आदमी में सेम नहीं होती है विकास की दर। ये याद रखना मित्रों, विकास का क्रम सेम होता है, जैसे शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था, चाहे कोई भी हो, दुनिया का कैसा भी आदमी हो, लेकिन ये क्रम चलेगा। तो विकास का क्रम समान होता है, लेकिन विकास की दर में भिन्नता होती है मित्रों, स्पेशली याद रखना, ठीक है ना। बालक बालिकाओं में विकास की दर बहुत भिन्न होती है, ये भी एक विशेषता के रूप में, ठीक है ना। और नेक्स्ट याद रखना कि विकास लंबवत न होकर वर्तुलाकार होता है, स्पाइरल होता है ने, नेचर से, लीनियर नहीं होता है, ठीक है ना। रेखीय नहीं होता है, लीनियर नहीं होता है, कैसा होता है, वर्तुलाकार होता है मित्रों विकास।
आगे देखना इसके बाद में, इसके बाद में है अपना आता है अगली विशेषता, विकास की आरंभिक बुनियादी बुनियाद अर्थात नींव अधिक महत्वपूर्ण होती हैं। मतलब कहने का मतलब यह है कि प्रारंभिक विकास होता है जो बच्चे का, वो बाद के विकास से अधिक महत्वपूर्ण होता है। जैसा कि अपन कहते हैं कि शैशवावस्था आधार की अवस्था है, नींव की अवस्था है, ठीक है ना। कोरी स्लेट बोला है जॉन लॉक ने शैशवावस्था को। जो ये प्रारंभिक विकास होता है, ये प्रारंभिक विकास बाद के विकास से अधिक महत्वपूर्ण है, ये चीज़ भी याद रखना मित्रों, ये विकास की विशेषता होगी। आगे देखते हैं, विकास में जातिगत एकरूपता दृष्टिगत होती है। मित्रों ये भी याद रखना, जिस जाति की जैसी विशेषता होती है आगे भी उस जाति में वैसी विशेषता थी। जैसे मानव में है, मानव की जो बॉडी स्ट्रक्चर है, जो विशेषता है, तो वही जो मानव मानव का बच्चा होगा उसमें भी वही विशेषता होगी, वही उत्पन्न होगी। ऐसा नहीं है कि जानवर की विशेषता आ जाए उसमें, जानवरों में जानवर की तरह विकास होगा, मनुष्य में मनुष्य की तरह विकास होगा। तो ये विकास की कौन सी विशेषता है मित्रों, ये विकास में जातिगत एकरूपता दृष्टिगत होती है, ठीक है ना, ये भी याद रखना। आगे हैं, विकास में परिपक्वता और अधिगम की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। तो विकास में परिपक्वता, जैसे बच्चा परिपक्व होता है और उसमें अधिगम की प्रक्रिया बढ़ती जाती है, उसमें विकास होता जाता है, ठीक है मित्रों। जैसे अपन ने पढ़ा था ऊर्ध्व का सूत्र कि वंशानुक्रम इंटू वातावरण बताया था उसने, ठीक है ना, वुडवर्थ ने। ऐसे ही अपने एक सूत्र और इसका आता है कि विकास बराबर क्या होता है, विकास बराबर लिख लेना मित्रों आप, विकास बराबर होता है परिपक्वता, परिपक्वता इंटू अधिगम। तो ये भी एक विकास को बताता है, ठीक है ना। तो परिपक्वता इंटू अधिगम का अंतःक्रिया अंतःगुणनफल इस बराबर क्या होता है, विकास। तो इसलिए बोला गया है कि विकास में परिपक्वता और अधिगम की महत्वपूर्ण भूमिका होती है, ये याद रखना मित्रों, ठीक है ना। उसके बाद में अपन पढ़ते हैं, उसके बाद में अपन पढ़ते हैं कि विकास की प्रत्येक अवस्था में, विकास की प्रत्येक अवस्था में जोखिम रहता है, अपने खतरे होते हैं। विकास की प्रत्येक अवस्था के अपने जोखिम या अपने खतरे होते हैं, ठीक है। इस कहने का मतलब यह है कि विकास की प्रत्येक अवस्था की अपनी अपनी विशेषता होती है। आपको जैसा कि याद है शैशवावस्था में क्या विशेषता होती है, बाल्यावस्था में क्या विशेषता होती हैं, आपको याद ही। और अभी नेक्स्ट में अपन जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे सब बताऊँगा मित्रों आपको, पूरे नोट्स हैं मेरे पास, पूरे हल कराऊंगा, आप बस बने रहना मेरे साथ में, ठीक है ना। और ज़्यादा से ज़्यादा समझाने का कोशिश करूँगा मैं आपको, ताकि आपके क्वेश्चन एक भी गलत ना हो, ठीक है ना। विकास की प्रत्येक अवस्था में अपने जोखिम रहता है, जोखिम रहता है मतलब विकास, विकास के अपने अपने खतरे होते हैं प्रत्येक अवस्था में। प्रत्येक अवस्था के खतरे मतलब विकास की प्रत्येक अवस्था की अपनी अपनी विशेषता होती है, ठीक है ना। तो विशेषता का मतलब जैसे शैशवावस्था का बच्चा है तो उसमें नैतिकता नहीं होती, अपनी विकास, अपनी प्रत्येक अवस्था के अपने खतरे हैं, अपनी विशेषता हैं। बाल्यावस्था का बच्चा आत्मनिर्भर हो जाता है, ये अपनी विकास की विशेषता होगी। तो इसको कहा है कि प्रत्येक अवस्था में जोखिम रहता है, अर्थात प्रत्येक अवस्था की विशेषता होती है।
ठीक है मित्रों, उसके बाद में पढ़ते हैं अपन आगे। विकास ऐतिहासिक, भौगोलिक और सांस्कृतिक परिदृश्यों से प्रभावित होता है। मित्रों ये क्वेश्चन आया हुआ है, लाइन क्वेश्चन था एक ऑप्शन में कि विकास सांस्कृतिक परिदृश्यों से अप्रभावित रहता है, जबकि गलत था ये ऑप्शन, उसमें गलती छांटना था तो ये ऑप्शन राइट होता। तो इसमें याद रखना कि विकास ऐतिहासिक हो गया, भौगोलिक हो गया, सांस्कृतिक हो गया, सभी परिदृश्यों से प्रभावित, परिवर्तनों से प्रभावित होता है, ये मित्रों याद रखना। विकास संस्कृति, जैसे अपन जिस संस्कृति में रहते हैं तो उसके लोग अपने को प्रभावित करते हैं, तो जिस सांस्कृतिक परिदृश्य में रहेंगे वो प्रभावित करेंगे अपने विकास को, जिस भौगोलिक स्थिति में रहेंगे वो भौगोलिक स्थिति अपने विकास को प्रभावित करेगी, जिस तरह के अपने वातावरण में इतिहास में रहते हैं वो वहाँ का जो इतिहास होगा अपने विकास को प्रभावित करेगा, ठीक है ना। तो विकास इन सबसे प्रभावित होता है। आगे देखते हैं मित्रों, विकास के दो इंपॉर्टेंट सिद्धांत हैं जो कि अब आए हैं, उनको देखना मित्रों, बहुत ही इंपॉर्टेंट सिद्धांत है, ठीक है ना। विकास की प्रक्रिया सिर से पैर की ओर, तो इस सिद्धांत को जब विकास सिर से पैर की ओर चलता है, सिद्धांत को बोलते हैं मित्रों सेफेलोकोडल। स्पेशली आप इसका नाम इंग्लिश में याद रखोगे तो बहुत ही अच्छा होगा, क्योंकि आपके क्वेश्चन नहीं होंगे, गलत नहीं होंगे, ठीक है ना। नहीं तो ऐसे इसके बहुत सारे नाम हैं, ठीक है ना। सिर से पैर की ओर, शिरोपाद्य, मस्तिष्क को मस्तिष्क से पैर की ओर, ठीक है ना, ऐसे नाम है। तो आप इसका इंग्लिश में याद रखना, इसको क्या बोलते हैं अपन, सेफेलोकोडल। सेफेलोकोडल से याद रखना, यहाँ स से सिर याद रखना मित्रों, सिर, स से सिर, और एक आता है प्रोक्सोमोडिस्टल, तो वो केंद्र से परिधि की ओर जाता है, तो इसमें सेफेलोकोडल स से सिर याद रखना, सिर से पैर की ओर जाता है, ठीक है ना। विकास शीर्ष भाग से, शीर्ष भाग से अपने मस्तिष्क से आरंभ होकर पादीय पैर की ओर जाता है। जब विकास की प्रक्रिया मित्रों ये याद रखना, जब विकास की प्रक्रिया सिर से, अपने सिर से पैरों की ओर जाती है तो उसको क्या बोलते हैं अपन, उसको बोलते हैं सेफेलोकोडल। जैसे विकास की प्रक्रिया सिर से स्टार्ट होगी और अपने पैरों की तरफ चल रही हैं तो उसको तो क्या बोलेंगे मित्रों अपन, सेफेलोकोडल। और जब विकास की प्रक्रिया यहाँ केंद्र से, केंद्र से परिधि की ओर चलती हैं, ठीक है, केंद्र से परिधि की ओर चलेगी इधर, तो उसको क्या बोलेंगे मित्रों, उसको बोलेंगे प्रोक्सोमोडिस्टल, ठीक है। इसको समझ लेते हैं अभी। तो सेफेलोकोडल किसे कहते हैं, अर्थात भ्रूण का सिर उसके पैरों से पूर्व विकसित होता है। तो ऐसे क्वेश्चन आ जाता है मित्रों कि विकास की प्रक्रिया में सबसे पहले क्या विकसित होता है, तो आपको लगाना पड़ेगा सिर। तो आपको जब याद ये रहेगा तभी लगा सकोगे आप, ठीक है ना। तो याद रखना कि सिर का भाग उसके पैरों के भाग से पूर्व विकसित होता है। तो मतलब ऐसे सिर से मस्तिष्क की ओर विकास चल रहा है, सिर से पैरों की ओर विकास चल रहा है, तो सबसे पहले क्या विकसित होगा, अपना सिर ही तो विकसित होगा, और सबसे बाद में पैर विकसित होंगे। जन्म के पश्चात ही बालक के सिर का विकास शरीर के नीचे के भाग से पहले होता है। जैसे सेफेलोकोडल के अनुसार सिर का विकास होता है वो किससे पहले होता है, पैरों से पहले होता है मित्रों, ये याद रखना, ठीक है ना।
अब दूसरा आता है अपने पास में प्रोक्सोमोडिस्टल। प्रोक्सोमोडिस्टल क्या बोलता है, ठीक है ना। प्रोक्सोमोडिस्टल का अर्थ होता है कि विकास केंद्र से परिधि की ओर जाता है, तो उसको क्या बोलते हैं अपन, जैसे ये अपना शरीर हो गया, जब ये केंद्र से परिधि की ओर चल रहा है, विकास केंद्र से परिधि की ओर चल रहा है, तो इसको क्या बोलते हैं, प्रोक्सोमोडिस्टल बोलते हैं मित्रों, ठीक है ना, इसको याद रखना। विकास शरीर के केंद्र भाग से शुरू होता है। सेपेलोकोडल के अनुसार विकास कहाँ से प्रारंभ हो रहा था, अपने सिर से प्रारंभ हो रहा था, जबकि विकास शरीर के केंद्र से शुरू होकर बाह्य अर्थात परिधि के भागों की ओर बढ़ता है, ठीक है ना। तो ये मित्रों याद रखना, ये कौन सा सिद्धांत होता है, केंद्र से परिधि की ओर या प्रोक्सोमोडिस्टल। अर्थात इसके उदाहरण देख लेना मित्रों कैसे आ सकते हैं। जैसे ये उदाहरण आ गया वहाँ पे कि रीढ़ की हड्डी का निर्माण हुआ पहले, फिर अंत में कंधे कंधे और कोहनी से होते हुए अंगुलियों तक पहुंचा विकास। तो ये कौन सा विकास का सिद्धांत है? तो मित्रों आपको लग रहा होगा पहले बीच में रीढ़ की हड्डी का विकास हुआ, फिर उसके बाद में कंधे आए, कंधों का विकास हुआ, फिर कोहनी का विकास हुआ, कोहनी का विकास होने के बाद में लास्ट में अंगुलियों का विकास हुआ। तो आपको लग रहा होगा कि ये जैसे मानव शरीर है तो विकास ऐसे चल रहा है, ठीक है ना। पहले रीढ़ की हड्डी आई, फिर कंधा आया, फिर कोहनी आई, फिर उंगली आई, ठीक है ना। तो ऐसे ही इसको कौन सा विकास बोलेंगे, प्रोक्सोमोडिस्टल का सिद्धांत बोलेंगे, ठीक है ना मित्रों, इनको याद रखना। ये दो सिद्धांत वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, तो इनको याद रखना मित्रों। आगे देखते हैं इसमें, शिशु पहले संपूर्ण शरीर, बाद में किसी विशेष भाग जैसे अंगुली को काम में लेता है, तो ये भी कौन सा सिद्धांत होगा मित्रों, ये प्रोक्सोमोडिस्टल होगा, ठीक है ना। जैसे अपने सबसे पहले तो उसने हथेली, अपने कोई भी हो गया, सबसे पहले ये क्वेश्चन आया था 2018 रेट में, ये शिशु की हथेली होगी, ठीक है ना। तो सबसे पहले चीज़ आई कि कोई भी बालक है सबसे पहले पूरी हथेली से अपने किसी चीज़ को पकड़ता है, फिर वो अपने अंगुलियों के माध्यम से किसी चीज़ को पकड़ने लग गया, तो विकास का कौन सा सिद्धांत है। तो जैसे मित्रों देखना, यहाँ तो हथेली थी पहले, फिर अंगुली से पकड़ रहा है, तो विकास केंद्र से परिधि की ओर चल रहा है ना। देखो विकास केंद्र से परिधि की ओर चल रहा है, पहले पूरी हथेली परिपक्व थी, फिर उसके अंगुलियों में परिपक्वता आ गई, तो वो अंगुली से पकड़ने लग गया, तो केंद्र से परिधि की ओर चल रहा है विकास, तो इसको क्या बोलेंगे मित्रों अपन, इसको बोलेंगे प्रोक्सोमोडिस्टल। तो मित्रों इन दोनों सिद्धांतों को याद रखना, जितने भी सिद्धांत पढ़े अपन ने उनको याद रखना मित्रों। जैसे इसमें मैंने बताया था आपको कि विकास कैसे चलता है, इसमें परिधि से केंद्र से परिधि की ओर चलता है, ठीक है ना, तो इसको बोलेंगे अपन प्रोक्सोमोडिस्टल। और हर लोक के अनुसार विकास ने विकास के बारे में क्या बताया हर लोक ने, उसके बारे में देख लेते हैं मित्रों। हर लोक ने बताया मित्रों, हर लोक ने कहा है कि विकास दृष्टिगत होता है। अब कैसे हर लोक ने बोला है कि आकार में परिवर्तन होता है, उसमें विकास बोला है उन्होंने, ठीक है ना। अनुपात में परिवर्तन वो विकास बोला है। पुराने लक्षणों का लोप होता है वो विकास बोला है उन्होंने। नए लक्षणों का आना उसको विकास बताया है। तो चार विशेषता बताई है विकास की उसने, किसने, हरलोक जी ने।
तो उन्होंने बोला है कि आकार में जब परिवर्तन होता है, अनुपात में परिवर्तन आता है, नए लक्षण आते हैं, चाहे पुराने लक्षण का लोप होता है, चाहे नए लक्षण आते हैं, तो उसको क्या बोला है उन्हें विकास की चार विशेषता बताइए। मित्रों इनको याद रखना है, डायरेक्ट भी क्वेश्चन पूछ लेते हैं इनसे। तो ये अपन ने विकास के सिद्धांत देखे मित्रों आज। तो नेक्स्ट अपन इसमें विकास की अवस्थाओं के बारे में पढ़ेंगे मित्रों। तो आई होप ये आपको समझ में आए होंगे। मित्रों चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करो ताकि अपन पूरे प्रोत्साहन के साथ पूरे सिलेबस को कंप्लीट करें। और ये मेरे पास वेरी इंपॉर्टेंट नोट्स हैं, इनको मैं आपको हल कराता चलूँगा। और जैसे अपने चैनल में क्लासें चल रही हैं, इंग्लिश की क्लासें चल रही हैं और शिक्षण मेथड की क्लासें चल रही हैं, तो उनको भी देखने के लिए सबसे बेस्ट तरीके से समझा गया है हर मैटर मैटर को, तो उसको भी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा आगे तक शेयर करें। ठीक है मित्रों, आज यही तक पढ़ते हैं। नेक्स्ट क्लास अपनी जो भी आएगी विकास की व्यवस्थाओं के बारे में, उसके बारे में देखेंगे। ठीक है मित्रों, थैंक यू.